नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेघा के Smart Garden में। दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं सुंदर से बटन रोज के फ्लावर के साथ और बहुत ही सुंदर लग रहे हैं। ढेरों फूल आते हैं दोस्तों इसमें बंच में। और ये सामने लगा हुआ है कोलियस और आप देखेंगे छोटे से प्लांटर में कितना हेल्दी सा है और धूप में ही रखा है मेरे और इसी में मेरे यह आप देखेंगे विनका लगा हुआ है, हाइब्रिड विनका है दोस्तों, बीज से ग्रो हुआ है और ये कॉस्मोस और कई प्लांट मैंने इस बारिश में ग्रो किए हैं और कुछ गुलाब के प्लांट, कुछ जो है ये मैं आपको पास से दिखाती हूँ। ये प्लांट मैंने बीज से ग्रो किया था, ये कपास का प्लांट है दोस्तों और ये छोटा प्लांट होता है और इसमें इस तरह से फ्लावर्स आ रहे थे तो मुझे बहुत ही पसंद आए और मैं एक गार्डन से इसके बीज लेकर आ गई थी। दोस्तों अभी बारिश में ही मैंने इसको ग्रो किया था और आप देख सकते हैं कितने अच्छे से चल रहा है कपास का। और ये हिबिस्कस, बहुत ही पुराना हिबिस्कस है दोस्तों और बहुत सारे प्लांट मैंने ग्रो किए हैं। पर दोस्तों आज हम बात करेंगे rose plant के बारे में। दोस्तों सर्दियों शुरू होने वाली है, लगभग हमारे यहाँ पर रात का टाइम थोड़ा ठंडा होने लग गया है, तो हम इस टाइम पर अभी गुलाब की कटिंग लगा सकते हैं। बहुत ही बेस्ट टाइम होता है गुलाब के लिए ये वाला। और आप देखेंगे दोस्तों जो पुराने गुलाब हमारे थे, बारिश में लंबी लंबी टहनियाँ हो गई थी, आप देखेंगे ये अब किस तरह से ग्रो कर रहा है बंचेज में। और सारे गुलाब खिल से गए हैं, उनका मौसम आ गया है। सारे गुलाब, बहुत सारे गुलाब लगे हुए हैं मेरे पास। तो इसके साथ ही दोस्तों मैं ये जो बटन रोज़ है इसकी कटिंग मैंने लगाई थी वो दिखा देती हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये बटन रोज़ की कटिंग है। एक दिन जैसे आ, हम पेड़ पौधे इधर उधर हिलाते हैं गमले, तो उस वक्त मेरे हाथ से टूट गई थी तो मुझे बहुत ही बुरा लगा था, तो मैंने इसको यहीं पर लगा दिया था। एक ये और एक और यहाँ पर लगाई थी। ये देखिए ये सूख गई है, बहुत छोटी थी इसलिए। अब इसके साथ देखिए दोस्तों ये वाले जो पिंक कलर के देसी गुलाब है और यहाँ पर ये कटिंग मैंने लगाई है दोस्तों और आप देख सकते हैं कितनी अच्छे से चल रही है। तो ये सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह से मैं इन कटिंग को ग्रो करती हूँ। वैसे दोस्तों ये देखिए यहाँ पर बहुत सारे प्लांट लगे हुए हैं, तो एकाएक जो सारी धूप इन कटिंग पर जाती नहीं है, तो इस तरह से मैं अपने इन गमलों में ही इन कटिंग को लगा देती हूँ। और ये वाली कटिंग भी आप देखेंगे दोस्तों, ये भी चल चुकी है, इनमें से भी पत्तियाँ निकल आई है, ये देखिए, और इसमें से भी निकल आई है। अभी कुछ कटिंग ही मैंने लगाई है। और ये भी देखिए, ये आठ से दस दिन का रिज़ल्ट है, बहुत पुराना रिज़ल्ट नहीं है।
दोस्तों, मैंने एक एक्सपेरिमेंट किया था, मैंने इनको आलू में लगाया था। जैसे छोटा सा इतना बड़ा आलू मैंने लिया था, उसमें छेद किया और इन कटिंग को उनमें लगाकर मिट्टी में दबा दिया था। जैसे जैसे आलू सड़ता है या फिर क्या पता क्या, उस प्रोसेस के साथ ही ये जो कटिंग है ग्रो होती जाती है। और दोस्तों, ये रिज़ल्ट एकदम मेरा सक्सेस हुआ है। तो आप आसानी से ये कटिंग लगा सकते हैं। इसके साथ ही मैं आपको बताती हूँ दोस्तों कि ये देखिए, कटिंग ज़्यादा मोटी नहीं लेनी है। और ये यहाँ पर मैंने इनको कोकोपीट में लगाया है गमले में। ये दो कटिंग मैंने कोकोपीट में लगाई है और वो मेरे गमले में ही लगी हुई है। तो मॉइस्चराइज़र तो बना ही रहता है गमलों में, हम डेली पानी देते हैं जो तो इस वजह से कटिंग अच्छे से चल रही है। अब इसके साथ ही दोस्तों आपको ये ध्यान रखना है कि ऊपर से हमने ये जब कटिंग लगाते हैं तो यहाँ पर हल्दी पाउडर आपको लगा देना है, जिससे कि फंगस ना फैले और ये जो कटिंग हमारी है काली ना पड़े। तो दोस्तों ये छोटी छोटी बातें ध्यान रखने पर हमारे जो गुलाब की कटिंग है बहुत ही आसानी से चल जाती है। और दोस्तों कट, मैंने हाइब्रिड जो गुलाब है उसकी कटिंग भी लगाई है। जल्दी उसका रिज़ल्ट भी आपको मैं दिखाऊंगी, क्योंकि जो मैं गुलाब लेकर आई थी तो जो नर्सरी वाले भैया है उन्होंने कहा था कि आप जो है हाइब्रिड गुलाब कटिंग से नहीं लगा सकते हैं। तो देखते हैं कि जो मैंने कोशिश की है वो चल पाती है कि नहीं। और ये देखिए दोस्तों, छोटे से प्लांटर में लगा हुआ है। साल दो साल पहले का मेरा ये प्लांट है और जैसे हर साल मैं इसको कट कर देती हूँ और हेवी फ्लावरिंग होती है और कभी-कभी बंदर पूरा ख़त्म करके चले जाते हैं, पर फिर भी वापस से। अब दोस्तों खाद ये प्लांट को जैसे भूख ज़्यादा लगती है, जैसे किसी को खाने की ज़्यादा ज़रूरत होती है तो ये प्लांट है, हिबिस्कस प्लांट है, इनको खाना ज़्यादा चाहिए होता है। तो टाइम टाइम से हमें इन प्लांट को खाद देनी होती है। अभी ये हेवी फ्लावरिंग के लिए तैयार हो रहे हैं तो अभी मैंने इनमें सब में जो है वर्मी कंपोस्ट दिया है, जो केचुआ खाद है वो दी है। तो दोस्तों उसके बाद हर महीने हमें ठंड में इनमें जो है खाद देनी है। दोस्तों कुछ प्लांट ऐसे होते हैं जिनको ज़्यादा खाद की ज़रूरत होती है, कुछ प्लांट ऐसे होते हैं जो पानी से ही चल जाते हैं, उनमें खाद वगैरह की ज़रूरत नहीं होती है। पर जो फ्लावरिंग करते हैं, फल फूल वाले जो प्लांट होते हैं दोस्तों, उनमें ज़्यादा खाद की ज़रूरत होती है। तो आप इनमें गोबर खाद दीजिए। अगर आप जब इनकी मिट्टी तैयार करते हैं, गोबर खाद या वर्मी कंपोस्ट मिला देते हैं, तो भी हमें हर महीने इस प्लांट को <coughs> खाद देनी है। और इसके साथ ही दोस्तों ये भी ध्यान रखना है कि हमें इसमें लिक्विड फर्टिलाइज़र देना है, हर पंद्रह दिन में इनकी गुड़ाई करनी है। तो आप देखिए दोस्तों, इन प्लांट में कितने अच्छे से फ्लावरिंग होती है। दोस्तों, लिक्विड फर्टिलाइज़र में मैं इन, मैं इनको जो है बनाना प्रिल जो केले के छिलकों की खाद बनाते हैं हम, वो देती हूँ। इसके साथ ही दोस्तों मैं जो है सरसों खली का खाद देती हूँ। और दोस्तों इनमें फंगस भी बहुत जल्दी लग जाता है, तो ये भी ध्यान रखिए, टाइम टाइम से नीम ऑयल का स्प्रे करते रहिए। दोस्तों मैंने अभी कल ही शाम में नीम स्प्रे किया है, सारे नीम ऑयल का स्प्रे किया है सारे प्लांट पर। तो दोस्तों इन सब छोटी छोटी बातों का ध्यान रखकर हम गुलाब को अच्छे से ग्रो कर सकते हैं और गुलाब की कटिंग को लगा सकते हैं। जब भी गुलाब की कटिंग लगाए तो आ, उनके टिप पर ज़रूर हल्दी पाउडर लगाइए, जिससे कि आपकी कटिंग बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। क्योंकि दोस्तों फंगस वगैरह बहुत ज़्यादा लग जाता है इन कटिंग पर, और ठंड का टाइम रहता है तो ठंड में फंगस बहुत जल्दी फैलता है। तो इन छोटी छोटी बातों का भी हमें ध्यान रखना है। इसके साथ ही दोस्तों मैं आपको गुलाब के और कुछ प्लांट दिखा देती हूँ। ये देखिए, यहाँ पर देखिए दोस्तों किस तरह से ये प्लांट ग्रो कर रहे हैं, बहुत ही अच्छा लग रहा है। ये देखिए, ये देखिए, मैं आपको दिखाती जाती हूँ। ये देखिए, ये देखिए, अभी मैं आपको ये कटिंग दिखाती हूँ दोस्तों। ये मेरे हाइब्रिड गुलाब की कट जो है कटिंग है, और देखते हैं ये चल पाती है कि नहीं। तो ये मैंने इसी प्लांटर में लगा दी है। बहुत ज़्यादा कुछ मैं करती नहीं हूँ, फिर भी जो मैंने करती हूँ मैं आपको बता दिया है। ये देखिए दोस्तों, एक और गुलाब और फूल खिल रहा है इसमें भी, और बहुत ही जल्दी यहाँ पर भी फूल खिलने वाले हैं। ये देख सकते हैं, ये यहाँ पर वाइट कलर का खिला हुआ है। इस तरह से पूरे गार्डन में मेरे अभी रौनक आई हुई है, और ये इंडोर प्लांट है सारे। तो धन्यवाद दोस्तों, वीडियो में बने रहिए और लास्ट तक वीडियो देखिए तो अच्छा रहेगा।